अगर आप लोग दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि दैनिक भास्कर की तरफ से एक प्रतियोगिता चलाई जा रही है और इसमें डेली आपको तीन क्वेश्चंस दिए जाते हैं और उनके आंसर आप लोगों को देने होते हैं। सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि इस प्रतियोगिता में आप लोग किस तरह से भाग ले सकते हैं। तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, एक नंबर पर मिस कॉल देनी होगी। देखिए ये है आपका nine one nine zero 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 seven two. Hindi में सुन लीजिए, नौ एक नौ शून्य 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 सात दो। इस पर आप लोग जिस जैसे ही मिस कॉल करेंगे आपके नंबर पर एक मैसेज आ जाएगा और मैसेज में आपको एक लिंक दी गई होगी और उस लिंक पर आप लोग जिस तरह से क्लिक करेंगे आपके पास एक होम पेज खुल जाएगा। उसमें आए सामान्य जानकारी भरनी होगी, जैसे आपका नाम हो गया, जीमेल हो गया, उम्र हो गई आपकी, शहर हो गई, एक सामान्य जानकारी रहती है, आराम से आप लोग भर सकते हैं। उसके बाद आपके पास तीन क्वेश्चंस दिए रहेंगे इस तरह से। जैसे पहला क्वेश्चन है आज के लिए कि गांधी जी खादी को किसका प्रतीक मानते थे, यानी कि महात्मा गांधी की बात हो रही है। और महात्मा गांधी की बात होती है तो आप सभी जानते हैं कि दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में इनका उनका जन्म हुआ था और तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को उनकी हत्या कर दी गई थी। तो आप देखेंगे कि औद्योगिकीकरण का, आर्थिक स्वतंत्रता का, आर्थिक वृद्धि का, तो इसमें बी ऑप्शन लगाएंगे। आर्थिक स्वतंत्रता का एक तरह से वो प्रतीक मानते थे। और आपने देखा होगा कि खादी उद्योग पर वो विशेष जोर भी देते थे, जहां भी जाते थे लोगों को इसके प्रति आकर्षित करते थे। दूसरा क्वेश्चन है कि देश की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? देश की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली, हिमालय, सतपुड़ा। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अरावली है और ये राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा। इसकी सबसे ऊंची जो शिखर है, गुरु शिखर है, सत्रह सौ सत्ताईस मीटर, ये माउंट आबू पर आपको देखने को मिलेगा। ये हिमालय आप लोग देखते हैं ना, ये अभी बच्चे हैं अरावली के आगे, ठीक है। तो अरावली इसमें होगी। इंडियन आर्मी का ध्येय वाक्य क्या है? शौर्य और विश्वास, सर्विस सर्विस बिफोर सेल्फ, वंदे मातरम। तो इसमें सर्विस सर्विस बिफोर सेल्फ होगा, यानी कि बी ऑप्शन होगा आपको, खुद से पहले सेवा। और आप सभी जानते हैं कि जो आर्मी में जाते हैं, सेना में जाते हैं, वो खुद से ज़्यादा पहले देश की सेवा करना एक तरह से अपना कर्तव्य निभाते हैं। और मुझे लगता है कि सबसे बेहतर अगर कोई कर्तव्य अपना निभाता है तो वो हमारी सेना होती है। आप देखते हैं कि कितनी गर्मी हो, फिर चाहे आप देखिए बरसात हो, ठंड हो, वो अपना कर्तव्य निभाते रहते हैं और वो उससे कभी समझौता नहीं करते हैं। और इसलिए आप देखते हैं कि वो शहीद भी हो जाते हैं, तब जाकर हम लोग आराम से रह पा रहे हैं।
तो तीनों क्वेश्चंस में आप लोग याद रखिए, पहले में आप लोग आर्थिक स्वतंत्रता लगाओगे, दूसरे में आपकी अरावली होगा और तीसरे में आपका सर्विस बिफोर सेल्फ होगा। और आपको मालूम होगा कि 15 जनवरी को सेना दिवस भी मनाते हैं हम लोग, ठीक है। और आप देखिए कि कल के विजेताओं की अगर हम लोग बात करें तो 8 अगस्त के सही जवाब क्या थे? एक में सी, दूसरे में ए और तीसरे में ए। और कल के विजेता रहे हैं आशीष पंडा और कविता कुंदू, विवेक गुप्ता, प्रियंका नागवंशी, निरंजन गौरसिया, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए हम लोग कल फिर मिलेंगे, कल जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर भी हम लोग देखेंगे और आज के जो विजेता रहेंगे उन्हें हम लोग कल देख लेंगे, ठीक है, न्यूज़पेपर में।